एक तरफ जीत ही जीत, एक तरफ खींच ही खींच। होली में बीजेपी की मुस्कान, होली बाद कांग्रेस का भी घमासान। चार राज्यों में बीजेपी के प्रदर्शन से जहां पार्टी में उत्साह उमंग के रंग-गुलाल इस होली में भी नजर आ रहे हैं, तो वहीं इस होली को शिवपुरी की नरवर पंचायत में जीत ने भी खास बना दिया है।
होली का तोहफा हमारे नरवर के जनता ने भारतीय जनता पार्टी को दिया है कि तेरह और दो से तेरह मत भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी को मिला है और दो मत कांग्रेस को मिला है। तो ये हमारी सरकार के और नेतृत्व के प्रति विश्वास, माननीय प्रधानमंत्री के प्रति जनता का अथाह जो विश्वास है, वो मध्य प्रदेश के अंदर भी यात्रा अनवरत जारी है।
मध्य प्रदेश में फागुन का महीना ही कुछ ऐसा है कि ये बीजेपी को जीत और कांग्रेस को टीस दे जाता है। 20 मार्च 2019 को ही तो कमलनाथ ने सीएम पद से इस्तीफा दिया था। सिंधिया के बीजेपी में शामिल होने से कांग्रेस सरकार गिर गई। हालांकि इस बार 20 मार्च से कांग्रेस भी घमासान की तैयारी में है।
इस कार्यक्रम के साथ में हम जहां एक और संविधान की व्याख्या को प्रदर्शित करेंगे, वहीं मध्य प्रदेश में हमारी चुनी सरकार को गिराने के बारे में जो कृत्य किया गया उसको बताएंगे। और तीसरा यह है कि आगामी समय में हम कांग्रेस को संगठित करेंगे। इस दृष्टि से 20 तारीख को प्रदेश के सभी जिलों में तिरंगा यात्रा निकाली जाएगी। कांग्रेस के कार्यकर्ता तिरंगा झंडा लेकर जिला कांग्रेस कमेटी द्वारा निर्धारित स्थान से अंबेडकर की प्रतिमा तक जाएंगे और वहां माल्यार्पण करेंगे।
बचाना और इस प्रकार की बातें वो लोग कर रहे हैं जिन्होंने इस देश के अंदर संविधान की हत्या की। लोकतंत्र की हत्या करने वाला कोई दल इस देश के अंदर है तो वो कांग्रेस है कि इमरजेंसी एक नहीं दो दो बार इमरजेंसी लगाकर संविधान को किसने रौंदा और उसके सबसे बड़े सिपह सालार ये दोनों लोग मध्य प्रदेश के जो नेता हैं, जो digvijay सिंह और कमलनाथ, ये उसके सबसे बड़े प्रमुख भूमिका में आज भी रहते हैं।
कांग्रेस ने होली के बाद का प्लान बना रखा है। वैसे एक दिन पहले कमलनाथ ने सिंधी कल्याण समिति का भी गठन किया। यानी होली भले ही बीजेपी खेलेगी, लेकिन उसके रंग उतारने की तैयारी कांग्रेस ने भी इस बार की है। ये बात और है कि उसे सफलता कितनी मिलती है।
नमस्कार, मैं हूं मनोज सैनी और हमारा Aaj Ka Mudda है होली बाद संग्राम। होली दिल मिलने का त्यौहार है। होली जीवन में उत्साह के रंग में रंग भरकर जीने का संदेश देती है, लेकिन मध्य प्रदेश में होली का संदेश थोड़ा अलग है। फागुन महीने में 2019 में कांग्रेस सरकार गिरी थी। इस बार भी चार राज्यों के नतीजे कांग्रेस के लिए अच्छे नहीं रहे, यानी इस होली में भी बीजेपी जीत के रंग में रंगी रहेगी। लेकिन होली बाद घमासान भी होगा, क्योंकि कांग्रेस ने घमासान का प्लान बना रखा है। आज हम इसी मुद्दे पर बात करेंगे। मेरे साथ तीन मेहमान जुड़ेंगे, मैं उनसे आपका परिचय कराता हूं। डॉक्टर हितेश वाजपेयी साहब हैं, प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी के। सर आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
चौधरी राकेश सिंह साहब हैं, पूर्व मंत्री, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता, आपका भी बहुत स्वागत है। और दिनेश गुप्ता सर हैं, वरिष्ठ पत्रकार, सर आपका बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
राकेश जी, ये जो होली के बाद घमासान की तैयारी आप कर रहे हैं, संविधान बचाओ दिखाई दे रहा है, लेकिन उससे पहले जैसा वीडी शर्मा कह रहे थे, केला रस का एक परिणाम आया है, तो होली के रंग में ज्यादा बीजेपी नजर आ रही है।
तो मैं आपके Bansal News के माध्यम से बैठे हुए सभी हमारे मित्रों को बधाई देता हूं होली की पूर्व संध्या पर, और मध्य प्रदेश के सभी आपके दर्शकों को भी हृदय से होली की शुभकामनाएं प्रेषित करता हूं। और मैं सुन रहा था आदरणीय श्री वी डी शर्मा साहब को, वो कह रहे थे कि संविधान की धज्जियां उड़ा दी इन लोगों ने और इमरजेंसी लगाई, और हो सकता है वो अपनी पुस्तकें नहीं पढ़ पाते हों, लेकिन मैं कहना चाहता हूं कि संविधान के बारे में श्रीमान गोलवलकर जी ने क्या कहा, इनकी जो पुस्तक थी जिसमें 133 नवनीत विचार, उसमें उन्होंने लिखा है कि संविधान ये कुत्ते बिल्लियों के लिए है जो बना है 1961, और ये कहा है कि इस संविधान को तो बिल्कुल समूल नष्ट कर देना चाहिए, और नष्ट करना ही नहीं, भावना यहां तक घृणित थी।
जी।
मैं पुस्तक लेके बैठता हूं अगर <laughs> वाजपेयी जी कहेंगे तो, उन्होंने संविधान यहां तक घृणित थी मनोज जी।
नहीं, नहीं, होली है सर आज, माफ है, बुरा ना मानो, होली है, समझ रहा हूँ आपका मूड क्या है।
जी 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 कहिए कहिए आप, होली का रंग है आज। जी
मैं बिल्कुल तथ्यात्मक बोलूंगा, जो भी बोलूंगा, चाहे तो वाजपेयी साहब मुझसे लिखित में ले सकते।
नहीं, मैं
जी नहीं सर, जरूरत नहीं, आप तो
उन्हों, उन्होंने उन्होंने
नहीं, आप सर आप बहुत अलग से उठा के ऐसी कंट्रोवर्शियल चीज लेके आते हैं जिसका दिनेश जी भी सत्यापन कर देंगे तो मान लूंगा मैं।
आप आप जी जी
भाई ये भी पढ़े लिखे हैं, ऐसा थोड़ा ना।
बोलिए सर।
नहीं, मैं अपने पढ़े लिखे होने पे ही प्रसन्न रहता हूं, सत्यापन दूसरे से नहीं कराना, मैं पुस्तकें पढ़ के ही देखता हूं।
नहीं तो सर आप प्रसन्न रहिए, फिर दूसरे को क्या परेशान कर रहे हैं ऐसी बातें ला ला के
जी बोलिए सर,
मैं अब मुझे बताना है कि संविधान के
जिसका कोई ना सिर है ना पैर है।
कहिए सर, पूरी बात कीजिए आप।
मैं <laughs>
जी जी, किताब आपके हाथ में।
वाजपेयी जी किताब हाथ में है और मैं पढ़ रहा हूं।
सबको दे दीजिए, फिर बात करते हैं अपन।
उन्होंने
जी जी चलिए।
उन्होंने लिखा है 133 गुरुजी का समग्र दर्शन पृष्ठ 3 पे लिखा हुआ है, खंड 3 पृष्ठ 128 पे, कि इस इसको जड़ से हटाकर तदनुसार संविधान शुद्ध करना चाहिए।
जी
अब शुद्ध क्या है मैं ये नहीं समझ पाया।
उसमें परिवर्तन समयानुकूल करना, भाई किया जा रहा है।
अमेंडमेंट करें, परिवर्तित करें, शुद्ध शुद्ध की बात कर रहा हूं, शुद्ध की बात कर रहा हूं मैं,
हाँ हाँ
मैं पूछ लूंगा, आप अपनी बात कर लीजिए, डॉक्टर साहब से पूछ लेता हूं, बता
शुद्ध और अशुद्ध।
भाई, आपके मन में शुद्ध करना
दीजिए। जी
वाजपेयी साहब नहीं करने देंगे,
इटली वाला होगा, हमारे पास जो शुद्ध करने का मतलब है कि जो अनावश्यक कानून है, जो दबाव में बनाई गई चीजें हैं, उन
हाँ,
आपका मौका आएगा तब नहीं बोलेंगे।
सबको रिपील करना, उसमें परिवर्तन करना, और हमारी सरकारों ने किया है।
डॉक्टर साहब सुन लेते हैं। जी जी बोलिए सर,
उसमें क्या है, उसमें कौन सी ऐसी रॉकेट साइंस निकाल रहा है आप?
नहीं,
बोलिए बोलिए
आप में तो हिम्मत ही नहीं।
आप नाराज, आप नाराज, नाराज नहीं हो, आ, आप नाराज,
370 को हटाया हमने, ये शुद्ध करना है। हमने ट्रिपल तलाक को हटाया, ये शुद्ध करना है।
सर, सुन लीजिए, एक बार सुन लेते हैं फिर आप बोलिए।
आप नाराज नहीं हो, आपका मौका मिले तब वाजपेयी साहब बोले।
जी बोलिए बोलिए, बहुत टाइम है आज अपने
<laughs> उन्होंने ये कहा है कि संविधान अशुद्ध है।
सर आप पढ़ लिया करो, व्याख्या हमसे करा लिया करो आप।
<laughs> मुझे मालूम है कि मैं एलएलबी पढ़ा लिखा व्यक्ति हूं, एक डॉक्टर कानून की व्याख्या नहीं कर सकता ठीक से, और जरूरत पड़ेगी तो मैं भाभी जी से करा दूं।
सर सर जो व्यक्ति इस अहंकार में होता है कि मुझसे बेहतर कोई नहीं है, उसको मैं नमन कर सकता हूं बस।
सर। होली है सर, आज होली, होली का पावन पर्व है सर, अच्छी बात।
नहीं, मैं बिल्कुल जानता हूं और मैं कह रहा हूं कि मैं बहू से करा
नहीं ठीक
जी
सकता हूं।
है ना सर?
जी जी कहिए, अपनी बात कर लीजिए सर।
अब पुस्तक कहें तो उसको भिजवा देंगे, पढ़ लेना आप। उन्होंने ये कहा कि संविधान को शुद्ध करना है।
हाँ तो कर रहे हैं हम
शुद्ध इसलिए, शुद्ध और अशुद्ध ये अमेंडमेंट शब्द है, उसमें जोड़ना और घटाना शब्द है। शुद्ध करना इसलिए है मनोज जी कि आदरणीय देश के भीमराव अंबेडकर जी ने यह पुस्तक लिखी, इसलिए उन्होंने कहा कि इसको मुझे, मुझे शुद्ध करना है इसको।
जी। तो 20 तारीख को क्या आप शुद्ध करेंगे? नहीं, 20 तारीख को भी शुद्ध करने की तैयारी।
बिल्कुल 20 तारीख जो दिन था वो काला दिन था मध्य प्रदेश के।
हम्म हम्म
एक चुनी हुई लोकतांत्रिक सरकार को गिरा देना गैर कानूनी तरीके से और अट्टहास करना अपने तरीके से लोकतंत्र का मजाक उड़ाना है, संविधान का मजाक उड़ाना है।
ठीक है जी।
सर। एक चुना हुआ
और सत्ता पर भले ही बैठ जाए, लेकिन
चल
सर, एक होली, होली का अवसर है,
जनता
जी।
एक चुने हुए विपक्ष के नेता द्वारा अविश्वास प्रस्ताव को लाना और उसके बाजू में खड़े होकर अट्टहास करके उसकी धज्जियां उड़ा देना, ये भी सर लोकतांत्रिक ही होगा फिर तो। बुरा न मानिएगा, होली है साहब।
कतई होली में तो ऐसे लोगों को जो अपने आप को ये कहते हैं कि प्राण जाए पर बचन ना जाए, मैं रघुवंशी हूं, मैं उन रघुवंशियों की जात पे भी प्रश्न चिन्ह लगाता हूं। आप
जी
बाजू में ही खड़े थे आपके
चिंता मत करिए।
जी जी चलिए
सर, वो केरवा कोठी वाले आज तक नाराज हैं, आज तक आपसे, आपके अट्टहास से।
नहीं, मैं shivraj की बात कर रहा हूं हुजूर,
मैं केरवा कोठी की कर रहा हूं सर, मैं तो साक्षात प्रभु हरि आपकी कर
मैं shivraj की कर रहा हूं जो बचन से पलट गया।
चलिए सर, तैयारी क्या है होली की
रहा हूं
बा, बातचीत
बता दीजिए। होली की तैयारी, होली की तैयारी यही सब चलता रहेगा, होली की कुछ तैयारियां भी है।
बा, बा, वाजपेयी साहब को सत्यता असल में सुनना बर्दाश्त नहीं होती।
और
सर, मैं सामने बैठा था और मैंने आपका अट्टहास सुना है और अजय सिंह जी के चेहरे पर उड़ती हवाइयां देखी हैं।
जी
तो सर ये तो राजनीति है सर।
अब उसके लिए अलग से डिबेट कर लो, उस पर डिबेट कर लो,
जी जी नहीं नहीं, आज तो यही रहने देते हैं। जी
और नहीं डिबेट कर लो, और जिस जिस गति से मैं गुजरा हूं उस गति से ही आपको गुजरना है, आपको भी गुजरना है, आप चिंता मत करिए,
नहीं नहीं, आप बहुत अच्छा बोले उस दिन सर, आप बहुत अच्छा बोले सर, आप बहुत अच्छा बोले थे। वो घाव आज तक उनके दिलों में है,
आप भी गुजरना है उसी उसी दृष्टि से,
जी
वो घाव आज तक दिलों में है।
उसी दृष्टि से गुजरना है आपको।
कितनी होली निकल गई
अब ये संविधान सुन लो पहले जिसको आप शुद्ध करना चाहते हो।
सर, उसी संविधान की धज्जियां उड़ाई थी बाजू में खड़े होकर उपनेता के रूप में आपने।
अब इतने व्यक्तिगत रूप से बोलना है तो तो मुझे कुछ कहना नहीं है। धज्जियां बीजेपी उड़ा रही है आपकी, आपकी धज्जियां उड़ चुकी है, आपको दोबारा चेयरमैन नहीं बनाया गया है, आप कार्यालय नहीं जा रहे हो बीजेपी का, आपने बहिष्कार किया हुआ है।
चलिए डॉक्टर साहब, जी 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 राकेश जी
जरा अपने गिरेबान में झांक कर देखो।
पता नहीं कौन सी अखबार और किताबें पढ़ते हो सर आप।
जी चलिए चलिए मैं जवाब ले लूं सर, मैं जवाब ले लेता हूं,
मैं आपके मुंह की बात कह रहा हूं, आपने अपने मुंह से कहा मुझसे कि मैं कार्यालय नहीं जा रहा हूं, तो इतना बड़ा
नहीं मुझे बताइए
मैं मैं जवाब ले मैं जवाब ले लेता हूं जी,
बहिष्कार कर रहे हो। अरे इंतजार करो, इंतजार करो।
हे प्रभु
आपने कहा कि मैं बहिष्कार कर चुका हूं, कार्यालय नहीं जा रहा हूं,
मुझे तो मुझे तो समझ में नहीं आ रहा आजकल आप खबरें कहाँ से पढ़ते हैं, आप ट्विटर
ठीक चलिए चलिए डॉक्टर साहब, डॉक्टर
आपके मुंह से सुन के
देखते नहीं
साहब, डॉक्टर
आया हूं।
देखते हैं, आप भोपाल रहते नहीं रहते, मुझे तो कुछ नहीं पता।
साहब, मैं डॉक्टर साहब से पूछ लेता हूं सर, आप 20 तारीख को, आप 20 तारीख को
नहीं, मुझे डॉक्टर साहब से ऐसे तो डिबेट नहीं करना है, या तो बात किया करें तो शुद्ध किया करें, मुझे मौका दिया करें, मुझे बीच में ना टोका, और अपने समय पे बोले तो मुझे बेहतर लगेगा, और होशियार है तो मुझे फिर मत बुलाया करिए आप, बिल्कुल।
नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, नहीं नहीं आप बोलिए राकेश जी, आप, आप नहीं ठीक बात जी, नहीं नहीं आप अपनी बात पूरी कीजिए, कहिएगा नहीं, अब नहीं करेंगे,
हाँ, ये मेरे बीच में डिस्टर्ब करेंगे तो मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा।
नहीं तो आप सर ऐसी बातें नहीं बोलेंगे जो गैर तथ्यात्मक।
आप बोलिए आप सर, सर आप जवाब दे दिए
नहीं नहीं सर देखिए यहाँ पर मेरी भी आपत्ति है, ऐसा थोड़ा ना कुछ भी बोलेंगे सर।
मैं सब चीज तथ्यात्मक बोलूंगा। आप कोर्ट कोर्ट चले जाए, आप
नहीं, वो कोई किताब लेके
अरे क्यों
कोर्ट जाए मेरे खिलाफ,
आप, आप
जाए कोर्ट?
हिम्मत है तो जाइए वाजपेयी जी,
अरे आप जाइए कोर्ट,
नहीं, एक आगे बढ़ने दीजिए ना इसको,
आप जाइए कोर्ट, अगर मैं गलत बोल रहा हूं
अरे आप जाए, हम क्यों जाए भाई?
नहीं
हम देश
तो।
जवाब
बनाने निकले, जबरदस्ती हम कोर्ट जाए।
अरे आप कोर्ट
नहीं जवाब
है सत्यानाश आपकी पार्टी का हो रहा है,
जाइए, मैं कह रहा हूं आपने संविधान को अशुद्ध कहा है,
जवाब जवाब दे दीजिए, जवाब
टूट आपकी पार्टी रही है,
आपने तिरंगे झंडे
दीजिए ना।
फूट आपकी पार्टी में पड़ी है, बोलते हम कोर्ट, हम काहे कोर्ट जाए?
को नहीं माना है, आप जाइए कोर्ट मेरे खिलाफ।
हमें पब्लिक, हम पब्लिक के बीच जाते हैं, पब्लिक जिताती है, इसके लिए हम राजनीतिक क्षेत्र
अरे पब्लिक पब्लिक
चलिए मैं लौटता हूं सर।
में हम काहे कोर्ट वोर्ट जाए? जबरदस्ती कहीं
हाँ कोर्ट
राकेश जी
भी भेज रहे हो हमको, डरते हो आप हमसे, इसीलिए भेजते बोले कोर्ट चले जाओ आप, टाइम पास करो बोले वहां जाके।
वोर्ट का को जाए इसलिए जाओ, मैं कह रहा हूं कतई नहीं डरते, रत्ती भर डरते हैं तुमसे। अरे अगर ऐसे लोगों से डरेंगे तो देश खाली हो जाता।
अब रहने दीजिए सर, आप
हिटलरों से कोई नहीं
सर
आप
डरता।
आज तो आज लड़ने की जगह नहीं है सर, होली का मिलन है सर, होली
हिटलर हिटलर को एक दिन मरना है,
आप अच्छी किताबें पढ़िए साहब,
होली डॉक्टर साहब
हिटलर की तो एक दिन हत्या होना है।
अच्छी किताबें पढ़िए आप, अब जरूरत हो तो हम भी
हो, होली
अच्छी पढ़ता हूं मैं,
भेजेंगे, हम भी भेजेंगे।
जी जी
हाँ
और आपको
चलिए जी
कतई जरूरत नहीं, आप पढ़िए और कार्यालय जाना शुरू करिए ताकि भाजपा का बहिष्कार मत करो आप।
सर।
चलिए चलिए दिनेश सर, दिनेश सर से मैं समझ रहा सर, सर दिनेश जी ये ये जो मुद्दा है
हे प्रभु आनंद दाता, इन्हें ज्ञान दीजिए।
हम्म आपको ज्ञान और सद्बुद्धि और दे दे।
मुद, चलिए सर मैं लौट रहा हूं दिन
जितनी आपकी उम्र है उतनी विधानसभा में काट दिए वाजपेयी जी मैंने।
सर होली मुबारक हो आपको,
और मैं किताबें ही पढ़ता हूं, मैं
सर होली
होली मुबारक हो सर, नाराज मत हो,
डॉक्टरी पढ़ के नहीं आया हूं,
दिनेश
बुरा ना मानो, होली है, होली
मैं एलएलबी पढ़ के आया हूं।
दिनेश जी
अगर
है, होली है सर।
दे,
आप टीवी पे ऐसे बोलेंगे तो भाषा का जवाब वैसे ही दे दिया जाएगा।
सर शुरुआत आपने करी,
आप
सर हो गया सर, हो गया
आप
तथाकथित विद्वान होने की
सर, सर
कहाँ पहुंच गए आप
डिबेट मत करिए,
आप शांत होइए ना, आप आग, आगे
सोचिए, क्या आपको
आप
आगे
लगता है आप जहां पहुंच गए
तथाकथित
बढ़ाइए ना चीजों को,
वहां पर पहुंच
विद्वान होने की जरूरत
आगे आगे बढ़ाइए,
बो, बोलने
नहीं है आपको।
आगे बढ़ाइए,
लायक
आप अपने मौके
आगे बढ़ाइए,
कोई वाक्य बोला है आपने?
पे बोलिए, आप अपने मौके पे बोलिए,
आगे बढ़ाइए। ठीक राकेश जी मैं नहीं नहीं
आप डिस्टर्ब नहीं करेंगे बीच में।
नहीं, आप गैर तथ्यात्मक बातें मत बोलिए, वो भी
ठीक है, ठीक
नहीं तथ्यात्मक आप मेरे खिलाफ शिकायत करिए, क्यों करो तो फिर बोलिए
कंट्रोवर्शियल। क्यों करें, क्यों करें?
सर मैं
मत बीच में।
अरे भाई हम अपने तर्कों से आपको नष्ट कर देंगे, देखो गुस्सा हो गया आप।
आप जब मौका मिले तब।
नहीं सर आपका आ
अरे कैसा थोड़ा ना होता है साहब, मतलब ये, ये कोई
हाँ
नहीं
बात हुई क्या?
ये कोई हाँ हाँ वाह,
आ रहे लौट रहे हैं सर, मैं मौका दे रहा हूं ना सर।
अरे ऐसा मत करिए
सर राकेश जी,
अरे ये
साहब,
राकेश डॉक्टर साहब,
मनोज जी ये तरीका
अच्छी बातें
डॉक्टर साहब,
ठीक नहीं है,
करिए साहब,
डॉक्टर साहब एक मिनट आगे बढ़े, आगे बढ़े डॉक्टर साहब आगे
ये तरीका ठीक नहीं है। मैं तो बोलूंगा, मैं कहूंगा संघ तिरंगे झंडे का विरोधी है, मैं कहूंगा संघ संविधान का विरोधी है,
कुछ भी बोल रहे हैं। हाँ तो बोलिए ना आप, अरे आप जो
ठीक
मैं कहूँगा संघ
चाहे बोलिए, आप बोलिए हितेश वाजपेयी
चलिए
सनातन धर्म का
इटली का
सर, डॉक्टर साहब,
विरोधी है,
राष्ट्रपति है,
मैं राकेश जी,
मैं कहूंगा
आप बोलिए,
राकेश जी,
मूर्ति पूजक नहीं है।
आप बोलिए राहुल गांधी बैंकॉक का प्रधानमंत्री है, मुझे क्या करना?
राकेश जी, आपका भी हक है, उनका भी हक है, मैं मैं समझ लेता हूं, इसको समझ लेता हूं। होली की तरफ चलिए अब सर।
बोलते रहिए आप, बोले कोर्ट में चले जाओ आप, ऐसा थोड़ा ना होता है।
डॉक्टर जी दिनेश जी, मैं ये समझना चाहूंगा, ये अलग दिशा में जा रहा, लेकिन बात यही है कि होली का दिन एक ऐसा होता है जिसमें रंग भी लगते हैं, गुलाल भी उड़ता है, कहीं खुशियां होती है तो कहीं खींच जिसे हम कह रहे थे, लेकिन ये सब चलता रहता है, चुनाव में हार जीत होती रहती। 20 तारीख को कांग्रेस संविधान बचाओ यात्रा निकाल रही, दूसरी तरफ हम भारतीय जनता पार्टी को देख रहे हैं, वो जीत से उत्साहित है।
देखिए, राजनीति में भी अलग अलग रंग होते हैं और समय के साथ मनोज जी वो बदलते रहते हैं। कभी किसी पर रंग चढ़ता है, कभी किसी का उतर जाता है। ये मतलब एक जो है आप देखेंगे ना, हर काल में, हर युग में अलग अलग राजनीतिक दलों की भूमिका एक जैसी रही है। कोई आप उसको ये नहीं कह सकते कि ये पाक साफ है और ये दागदार है।
हम्म जी।
तो आप देखिए कि जैसे जिस तरह से हम आपातकाल का एक हर साल ये बनाते हैं ना कि 24 जून को या 23 जून को कि देश में आपातकाल लगा था, तो एक हम इमरजेंसी दिवस पर भारतीय जनता पार्टी विरोध करती है। यदि मध्य प्रदेश में कांग्रेस कर रही है, वो उसको ये याद रख रही है, और यदि वो याद रख रही है तो उसके लिए ये भी ज़रूरी है कि उन कारणों को की समीक्षा करे जिन कारणों से सरकार गिर गई थी और उसमें सुधार क्या है।
गिनाए वो जी। हम्म
आप सुधार जो कांग्रेस का यदि लगातार हम ये देख रहे हैं कि मध्य प्रदेश ही नहीं, बहुत जगह जो है कांग्रेस कमज़ोर हो रही है और आज दो राज्यों में सिमट गई। जो भारतीय जनता पार्टी की दो सीटें हुआ था हुआ करती थी लोकसभा में, लेकिन कांग्रेस की आज ये है केवल दो राज्यों में सरकार उल्टा, तो ये उल्टा नहीं, बहुत ही आप बदल चुका है।
उल्टा हो गया जी।
तो आज क्या है ज़रूरत किस राजनीतिक दल को, देखिए जो जीतता है वो कहीं ना कहीं धीरे धीरे कब अहम उसके अंदर हावी हो जाता है हमें पता नहीं होता। जो कांग्रेस का हम देख रहे हैं ना, जब एक बार देश में आपने जब सब जगह राज करने लगे, हर चीज़ ठीक होने लगी, इंदिरा गांधी तक, राजीव गांधी भी बहुमत ले आए, उसके बाद आप याद करिए कि नब्बे के बाद से जो कांग्रेस पार्टी का पतन हो रहा है, क्योंकि एक बड़ा बटवृक्ष है तो धीरे धीरे पत्तियां और जो है जड़ें कमज़ोर होती हैं, तो आज उस स्थिति में है ना, तो हमें तो उस वृक्ष को भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह से अपना खड़ा वृक्ष मजबूत कर रही है, उस तरह कांग्रेस का जब क्षरण हो रहा है तो कांग्रेस को तो आज ज़रूरत है।
हम्म
यदि हम देख रहे हैं कि जी ट्वेंटी थ्री की एक्टिविटीज़ फिर से चालू हुई है, तो सबको पता है कि गांधी परिवार के बिना कांग्रेस नहीं चल सकती।
जी।
और ये वो कांग्रेस नहीं है जिस कांग्रेस की हम आज़ादी के समय की बात करते हैं, ये तो इंदिरा गांधी वाली लिखा ही हुआ था उसमें, इंदिरा कांग्रेस जब बनी थी जिस तरह से का पूरा राजनीतिक घटनाक्रम है, तो ये एक तो जो है उसी परिवार में है, तो फैसला लेना है।
के पहले जी जी
आप यदि लगता है जी ट्वेंटी थ्री को तो सोनिया गांधी के खिलाफ, राहुल गांधी के खिलाफ चुनाव लड़े ना, जिस तरह से एक राजनीतिक प्रक्रिया है, आप परिवार के खिलाफ हैं, आप जो है नया नेता चाहते हैं, जो भी चाहते हो, अन्यथा इससे नुकसान किसको हो रहा है?
कांग्रेस पार्टी को हो रहा है। भारतीय जनता पार्टी में इतना लंबा नहीं खींचता विवाद दोनों का जो है ना कि वो उन्होंने तो जो है उसको धुआं उठने से पहले रिपेयर कर लेते, इसलिए आज वो इतने राज्यों में दिखाई दे रहे हैं। यदि आज वो यात्रा निकालेंगे तो इसके साथ साथ ज़रूरत ये है कि समीक्षा भी करें, दिल्ली का घटनाक्रम भी देखें, तो जिस तरह के नतीजे उस पर खींचने की तो राजनीति में कोई ज़रूरत होती नहीं है मनोज जी की खींच रहे हैं आप। हार जीत तो राजनेता की आदत में होती है, उसके खून में होती है, वो उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
ठीक बात
ये तो आदमी है जो ये कहता है कि आज इसके ख़राब दिन है, इसके अच्छे दिन है, कि आप यदि एक कश्मीर फाइल चल रहा है तो लोग दीवाने ऐसे 1977 में जब चुनाव हुआ था तो लोग जनता पार्टी को बहुमत से ले आए थे, लेकिन ढाई साल बाद क्या हुआ?
जी, बहुमत से जीता है,
तो ये सब चलता रहता है। कोई बहुत जो है कांग्रेस पार्टी अपनी यहाँ काम जो कर रही है और यदि जी भारतीय जनता पार्टी जीत रही है तो उसे सहजता से अपना रखे और तेईस में फिर अगला विधानसभा का चुनाव भी है।
स्वीकार करना चाहिए। जी डॉक्टर साहब, आपकी तरफ लौटूंगा। कांग्रेस जैसा कह रही है 20 तारीख को एक संविधान बचाओ यात्रा निकाल रही, तिरंगा बचाओ, तिरंगा लेकर निकलेगी बाहर। लेकिन दूसरी तरफ हम ये भी देख रहे हैं कि आपने आज एक चुनाव भी जीता। चुनाव बहुत छोटा है, लेकिन कई बार चुनाव से एक मैसेज बढ़ा जाता है, क्योंकि ये वही कैलारस है जहां से आपको हार का सामना करना पड़ा। चार राज्यों के चुनाव से निश्चित रूप से आप उत्साहित होंगे, पर कांग्रेस जो कर रही है उससे ये भी समझ आ रहा है कि वो याद दिला रही है उन मतदाताओं को, उन लोगों को, और उसके बीच में बने रहना चाहती। यानी एक तरफ चैलेंज तो है।
देखिए, एक बात जो माननीय गुप्ता जी ने कही है, आप कोई भी कार्यक्रम बना लीजिए, कोई हर दल को अधिकार है, विपक्ष में है, क्यों नहीं बनाना चाहिए। तो पहले तो उस कार्यक्रम की कार्यकर्ता के बीच स्वीकार्यता क्या है, क्या हमने भाई डिजिटल अभियान देखा कैसा बाउंस हुआ, खुद कमलनाथ जी का बयान है कि उसमें बहुत फर्जीवाड़ा हुआ, आप लोगों ने कार्यक्रम भी किया उसके ऊपर, दिनेश जी ने भी रिपोर्टिंग देखी है उस समय की। तो उसके बाद आप उठा लीजिए घर घर चलो को देख लीजिए, उसी समय हुआ, उसके भी ऊपर भी कई प्रकार की टिप्पणियां और सब निकल कर आई और बड़े नेता ही नहीं गए, और इस पर बार बार अपन लोग चर्चा भी कर चुके हैं। इसके बाद अब बीच से आप तिरंगा भी निकाल लीजिए साहब, कोई कोई उसमें बुराई थोड़ा ना है भाई, आपका लोकतांत्रिक अधिकार है। लेकिन पहली चीज़ किसी भी कार्यक्रम की नीतिगत सैंक्टिटी क्या है, आप क्यों निकाल रहे हो भाई, क्यों निकाल रहे हो? दिनेश जी ने बहुत अच्छा रास्ता सुझाया है कांग्रेस को कि पहले ये तो तय करो निकाल क्यों रहे हो, फिर उसके बाद कार्यकर्ता को समझाओ, फिर जनता को समझाओ। खाली ये हुल्लड़ थोड़ा ना है और वो भी नहीं हो पाती है। तो देखिए आज बहुत भटक गई है, मैं दुखद स्थिति से कांग्रेस गुजर रही है, इसको कहने में मुझे कोई गुरेज नहीं है। ऐसा नहीं होता था पहले के, लेकिन वही बात हुई ना, लगातार सफलताएं मिलती गई तो उसमें सब भूल गए, उनको लगा साहब ये तो हमारा एकाधिकार है देश के ऊपर। और आप सोचिए कि लगातार अवनति हो रही है मनोज जी, मतलब मैं इसमें कहने में कोई गुरेज नहीं रखूंगा।
जी।
और अब केवल भूपेंद्र जी और राजस्थान की सरकार बची हुई, भूपेश जी की, और आप देखिए भूपेश जी जैसे कश्मीर फाइल, देखिए भूपेश जी ने जो भी टिप्पणी करी हो उनका अधिकार है सर, चुने हुए मुख्यमंत्री हैं, बड़े नेता हैं वो, लेकिन कम से कम फिल्म को देखकर तो उन्होंने कोई टिप्पणी करनी चाहिए ना। तो मुझे ये अच्छा लगा कि चलो भाई ये डिबेट में तो विषय आया, फिल्म का भी उद्देश्य ये था कि भाई उस पर चर्चा हो कि भाई ठीक हुआ नहीं हुआ, कौन लोग थे, कौन जिम्मेदार थे, इतनी बड़ी घटना नब्बे में देश में हुई तो आखिर।
जी। हम्म हम्म हम्म। नहीं, मध्य प्रदेश में भी 2018 में तो किया कांग्रेस ने, आप आप लोग हारे चुनाव।
सर मैं फिर आपके पास क्या, हमारा एक प्रतिशत वोट अधिक था, उसके बावजूद हमारी पाँच सीटें कम थी, हमारी लोअर ब्यूरोक्रेसी और बाकी परिस्थितियां ऐसी थी जिसके कारण हमको बहुत नुकसान हुआ कई जगह पर, जो हमारी सीटों की कमी।
जी
मैं इस बात को मैं कितनी बार आपके सामने कह चुका हूँ, लेकिन साहब हमने पंद्रह महीने शिवराज जी के नेतृत्व पे उस पर मंथन भी किया।
जी हम्म
आपने देखा होगा रोज साढ़े नौ बजे सुबह आ जाते थे जब वो विपक्ष में थे, और सब जानते हैं कि कांग्रेस की सरकार बीस तारीख को कोई हमने नहीं गिराई है, लेकिन जब भाई एक बड़ा धड़ा निकल कर आया, उन्होंने हमारे शीर्ष नेतृत्व से बात करी कि नहीं साहब हम यहाँ नहीं रह सकते, और वो बाईस विधायक सिंधिया जी के नेतृत्व में निकल कर आए और उन्होंने फिर प्रस्ताव भारतीय जनता पार्टी के पास रखा, तब हमारा बहुमत बना, इसमें कोई दो मत नहीं है।
ठीक जी जी
लेकिन ये भी सच है कि भाई उस ये परिस्थितियां जिसकी ओर गुप्ता जी बता रहे हैं क्यों बनी, ये उनके अंदर खाने का विषय है और वैसे के वैसे वहीं खड़े हैं ये लोग।
समझ लेते हैं जी। राकेश जी, यही यही एक सवाल है जिसका आप जिक्र कर रहे थे, जिस किताब का भी जिक्र कर रहे थे, अब किताब को छोड़िएगा, लेकिन 20 तारीख को आप जो आंदोलन करने जा रहे हैं, जिस तिरंगा यात्रा को निकाल रहे हैं, चार राज्यों के परिणाम आपके सामने है, जी ट्वेंटी थ्री हम सबको दिखाई दे रहा है, कहीं तो समीक्षा कहीं तो विचार ये भी करना ही पड़ेगा कि कैसे हो रहा है। ये ठीक है कि 2018 में आप लोग आए, सत्ता में आपकी वापसी हुई, अब वो कैसे हुआ क्या हुआ, उसके बाद फिर उपचुनाव हुए और भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतकर सरकार बना ली, तो अब वो चीज़ें तो खत्म हो जाती, लेकिन आगे की राह बनाने के लिए ये लोगों को समझाने का प्रयास है या फिर मंथन भी होगा इस पर?
देखिए, कोई भी राजनीतिक दल हो वो अपनी विचारधारा तय करता है, अपना संघर्ष तय करता है, अपनी नीतियां तय करता है, वो अपना कार्यक्रम तय करता है।
जी।
और कांग्रेस भी पूरे तरीके से, चाहे वो घर घर चलो अभियान हो, चाहे सोशल मीडिया के माध्यम से हो और चाहे तिरंगा यात्रा के माध्यम से, प्रत्येक राजनीतिक दल का कर्तव्य है अपने कार्यकर्ताओं को चैतन्य रखे और ऐसे कार्यक्रम करे। अब जहां तक बहुत अच्छी व्याख्या दिनेश जी कर रहे थे अपने दिमाग से कि पेड़ है, पत्तियां झड़ गई हैं, अरे भाई कांग्रेस को तो झड़ने में बहुत समय लगा।
हम्म।
कांग्रेस वो दल है, हिंदुस्तान की जनता ने पहले हिंदू महासभा को जड़ाया, फिर जनसंघ को जड़ाया, उनके दिए में तेल नहीं रहने दिया, फिर जनता पार्टी को जड़ाया, और कई वर्षों तक कई वर्षों तक भारतीय जनता पार्टी दरकिनार बनी रही संसद का मुंह ताकने के लिए।
सर जी आप सर लेकिन ये ये एक उपलब्धि तो है, यदि यदि वो वहां मुंह ताकते ताकते जी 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 जी
तो मैं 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 उसी पे आ रहा हूं मनोज जी, उसी पे आ रहा हूं, उसी पे आ रहा हूं। एक राजनीतिक दल को पचपन साल लगे सत्ता बनाने में, और एक राजनीतिक दल पचपन साल तक अपने संगठन की दम पे देश में रहा कार्य करने। अब जुमे जुमे अगर सात आठ साल से कांग्रेस के कमजोर दिन चल रहे हैं, तो अगर हम कोई कार्यक्रम करेंगे तो उसी पे टिप्पणी ऐसी करेंगे, अपने गिरेबान में झांक के नहीं देखेंगे कि अटल जी और आडवाणी जी लोकसभा में नहीं पहुंच पाते थे, चुनाव हारते थे।
जी।
अटल जी, किसी बच्चे को नहीं मालूम होगा, अटल जी बावन में तिरपन में चुनाव लड़े तीन कॉन्स्टिट्यूंसी से और दो में जमानत जब्त हुई, एक से जीते वो। उन्होंने कहा कि मैं पहली बार गया वहां पे।
तिरपन में
कहने का
सर यही यही चीज यही
चुनाव नहीं हुआ
तात्पर्य है,
चीज तो कांग्रेस को भी समझना पड़ेगा कि यदि वो जमानत जब्त हुई और जमानत जब्त होने के बाद सरकार में प्रधानमंत्री बने और लगातार वो चुनाव जीत रहे हैं और कांग्रेस वहां थी जहां अर्श से फर्श पर आई, तो उस पर विचार तो होना।
बस।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं मैं इसी बात को कह रहा हूं कि जब संगठन कमजोर हुआ है तभी हम सक्रिय कर रहे हैं, तभी हम लोगों को एक्टिव कर रहे हैं, जनता के बीच में जा रहे हैं, तभी हम ये कह रहे हैं कि पचास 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 किलो थैली से देश नहीं चलेगा कि एक पचास किलो मोदी जी की और पचास किलो योगी जी की और पचास किलो शिवराज की।
हम्म। जी। ठीक,
देश चलेगा रोजगार देने से, देश चलेगा उद्योग धंधे बढ़ने से।
अब जनता समझ रही सर। जी मैं जवाब लेता हूं, मैं जवाब ले जी कुछ
अरे जनता बेशक
देखिए मनोज जी, मैं फिर मैं कहूँगा बॉस नाराज हो जाएंगे, लेकिन फिर भी होली का
जी कही नहीं नहीं
नहीं, नाराजगी कोई बात नहीं, सुनने की सुनने की क्षमता रखिए, थोड़ा
दिन है, होली का दिन है।
जी।
महाराज महाराज महाराज
सत्यता को नजदीक रखिए, आत्मसात करने की कोशिश करिए।
चलिए सर आप सुनिए, मैं मैं
महाराज महाराज दस सेकंड में बस
आपका जब मौका है तब बहुत बढ़िया बोलिए, मैं सुनूंगा।
जी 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 बोलिए।
महाराज दस सेकंड, दस सेकंड में। जैसे आप सब अच्छा कर रहे हैं मान लिया सर, और तो आपकी अवनति क्यों हो रही लगातार? भाई आपने सब कुछ बताया, हमारी उन्नति क्यों हो रही है इसका कोई तो कारण होगा।
तुम्हारी क्यों हुई पचास साल, तुम्हारी क्यों हुई पचास साल? अरे तुम्हारी अवनति पचास साल क्यों रही ये बताओ।
दिनेश जी ने अपने जो तथाकथित दिमाग से कहा उस पर कुछ तो ध्यान दे दो। अच्छा दूसरी बात सर मैं ये कहना चाह रहा हूँ, आपने पांच राज्यों के चुनाव हुए, मनोज जी उनके अध्यक्षों से सबसे इस्तीफे ले लिए, बहुत अच्छी बात है, पर लीड तो प्रियंका जी कर रही थी कि लल्लू जी कर रहे थे, आप बताइए सर, ये कौन नहीं जानता। दो सीटें हैं, दिनेश जी आप भी बताइएगा ये बात। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये आई वॉश क्रिएट करना, केवल एक वंश के अधीन, एक परिवार के अधीन कांग्रेस को बनाए रखना ही तो कारण है जो जी ट्वेंटी थ्री इकट्ठे हो रहे हैं, यहाँ यहाँ अरुण यादव जाने की कगार पर हैं या बाकी लोग हैं। इवन चौधरी साहब जो गए वो ऐसे थोड़ा ना गए, वो प्रताड़ित हुए उस समय भाई, इसलिए गए। ठीक है उनको नहीं आनंद आया भारतीय जनता पार्टी, वो एक अलग विषय है, वापस आ गए, लेकिन भाई कांग्रेस में कोई तो कारण रहा होगा ना जिसकी वजह से।
नहीं, मैं झूठे और गद्दार लोगों के साथ नहीं रहना चाहता हूं। आप बार बार व्यक्तिगत बोल रहे हैं,
हाँ
चलिए सर
बार बार व्यक्तिगत बोल
मैं सहमत हूं ना आपकी बात से,
जी जी जी
रहे हैं आप वाजपेयी जी।
पर ऐसा क्यों होता है कि लोग कांग्रेस से पलायन
मैं अंतिम प्रतिक्रिया, अंतिम
अरे आपके साथ क्यों हुआ कि आप निगम के अध्यक्ष नहीं बनाए गए?
कर रहे हैं?
अभी तीन दिन पहले कह रहे थे मैं कार्यालय नहीं जा रहा हूं चौधरी साहब,
सर 24 में फिर बना दिए जाएंगे,
सर अंतिम प्रतिक्रिया दिनेश जी, दिनेश जी
क्यों बहिष्कार कर रहे हो?
24 में फिर बनाएंगे सर हम, 23 में हरा के कांग्रेस।
ठीक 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 सर सर
कौन? अरे आप दूर तक नहीं बना पाओगे, आप छोड़िए, पहले निगम के
सर होली होली की सर, आ,
सर आपको थोड़ी ना बनाना है, अब आप कांग्रेस में हैं, आप
अध्यक्ष बन जाओ कहीं।
सर अब होली का रंग,
भाजपा में नहीं है।
अरे अध्यक्ष तो बन जाओ निगम के कहीं भाई, हाँ।
अब होली का रंग चढ़ने दीजिए सर। जी दिनेश जी, ये ये जो आप भी कह रहे थे, आप जिस बात की चिंता ज्यादा, क्या कांग्रेस इस बात की चिंता कर पाएगी?
निगम तो बन जाओ, चुनाव तो अलग बात है।
जी
आप जैसे लोग कहाँ टिकट मिल पाएगा और कहाँ चुनाव जीतोगे, चिंता मत करो।
ठीक जी दिनेश जी।
नहीं देखिए मनोज जी, वो कांग्रेस की समस्या है कि वो चिंता करें नहीं करें, क्योंकि कांग्रेस में क्या है कि वो कार्यकर्ता वाला मामला भाव तो है नहीं ना वहाँ के, वहाँ तो हर आदमी नेता है और जो नेता होता है तो वो अपने हिसाब से नेतृत्व करना चाहता है, तो उसमें कोई वो विचार करें नहीं करें, क्योंकि वहाँ नेतृत्व की कोई जिम्मेदारी नहीं है, क्योंकि इतने नेतृत्व होते हैं। आप ये देखिए कि जब ममता बनर्जी का क्या था, जब कांग्रेस उन्होंने छोड़ी, आप सिलसिलेवार देखिए ना, शरद पवार ने क्यों कांग्रेस छोड़ी, मतलब आप यदि पूरा दौर देखेंगे नब्बे के बाद ही, नवासी के बाद ये सारी स्थितियाँ हुई, इसके पहले तो नहीं थी। भारतीय जनता पार्टी इसके पहले ही तो थी स्थिति उसकी। आप जब एक दल कमज़ोर हुआ तो दूसरे दल को अवसर मिला। यदि पचपन साल कांग्रेस पार्टी ने मौका नहीं दिया तो उनका नेतृत्व था और वो नेतृत्व जवाबदेह था। जवाबदेह वो अपने उसके लिए नहीं था किसी परिवार के प्रति, वो जनता के प्रति जवाबदेह था। और जिताती है, हराती जनता जिताती है। किसी चेहरे पर आप देखिए कि एक चेहरा ज़्यादा नहीं चलता।
नहीं होता,
आप जो अटल बिहारी वाजपेयी जी का जिक्र कर रहे थे राकेश जी, तो वो अब की बारी अटल बिहारी कितने साल ये नारा चला, लंबे बहुत समय तक चला। आज मोदी जी का नारा चल रहा है, मोदी जी जब तक हैं इंदिरा जी का भी चला। तो ये दौर आता है, जब आपका दौर जाता है तो फिर एक नया नेतृत्व आता है सामने। तो हमेशा स्थिति रहती है कि नेतृत्व कौन करेगा, और नेतृत्व यदि आप नेताओं में ये सुर फुटौवल होगी तो फिर नेतृत्व आपको कहीं नज़र नहीं आएगा।
बिल्कुल ठीक कह रहा है, और इस पर शायद विचार करने की आवश्यकता होगी जो कांग्रेस कर रही होगी। सबका अपना अधिकार है, संविधान में सबको अपने अधिकार मिले, पक्ष विपक्ष को अपनी बात रखने का। आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत धन्यवाद, आप मेरे साथ जुड़े, हितेश जी, राकेश जी और दिनेश जी।
धन्यवाद।
लेकिन सवाल यही है, क्या होली से पहले एक तैयारी है और होली के बाद एक बड़ा संग्राम दिखाई देगा? तैयारी भारतीय जनता पार्टी की भी है बूथ से पन्ना तक जाने की। दूसरी तरफ कांग्रेस ये दिखाना चाहती है कि हम भी एक्टिव मोड पर हैं, भले किसी भी कार्यक्रम को लेकर आते रहें, यानी 2023 कैसा होगा ये इस तरफ इशारा करता है। आगे देखिए छत्तीसगढ़ Aaj Ka Mudda में फाइल्स पर फाइट। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।